नमस्कार इस patient को गिरने की वज़े से left elbow में radial head और neck fracture हुआ है क्योंकि ये fracture ज़्यादा displaced नहीं है, हम इस fracture को conservatively plaster से treat करेंगे पहले हमने हाथ में stockinette लगा है, इसके उपर हमने cotton soft roll से padding किया है और अब हम 4 इंच fiberglass material से above elbow cast apply करेंगे fiberglass material का weight भी कम होता है और इसकी strength भी ज़्यादा रहती है इसलिए वो जल्दी से तूट नहीं जाता और patient के लिए ज़्यादा comfortable रहता है plaster बहुत tight भी नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर वो ज़्यादा tight है तो blood circulation में problem आ सकती है plaster ज्यादा loose भी नहीं होना चाहिए क्योंकि उससे fracture की stability कम हो जाती है plaster में पानी ना जाए उसका patient को ध्यान रखना चाहिए और उंगलिया और अंगोठे की और shoulder की भी अच्छे से physiotherapy करनी चाहिए धन्यवाद